ट्रेन से सफर करने वाले यात्रियों के लिए गुड न्यूज है। बिहारवासियों को एक और Vande Bharat Train की सौगात जल्द ही मिलने वाली है। केसरिया रंग की इस नई Vande Bharat Express train का परिचालन Patna से किया जाएगा। जी हां, Patna और Tatanagar के बीच जल्द ही Vande Bharat Express train चलने की संभावना है। दक्षिण पूर्व रेलवे की इस योजना को अमल में लाने के लिए तेजी से काम कर रहा है। Vande Bharat Train के रैक को लेकर तैयारियां अंतिम चरण में है और इसे जल्द ही Patna टाटा मार्ग पर चलाने की योजना है। Patna Tata Vande Bharat express train से यात्रियों को एक नई और बेहतर यात्रा अनुभव मिलेगा, जो न केवल समय की बचत करेगा बल्कि यात्रा को आरामदायक और सुविधाजनक बनाएगा। अब तक प्राप्त जानकारी के मुताबिक यह ट्रेन गया कोडरमा के रास्ते चलेगी, जिससे टाटा से Patna के बीच की दूरी करीब सात घंटे में तय की जाएगी। यह ट्रेन झारखंड के Tatanagar और Bihar के Patna के बीच गोमो, कोडरमा, गया और जहानाबाद के रास्ते चलने वाली है। हालांकि अभी तक इसको लेकर कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई है। Patna और Tatanagar के बीच Vande Bharat Express train सप्ताह में छः दिन चलेगी, जिससे यात्री सुविधाओं में बढ़ोतरी होगी। वर्तमान में Patna से टाटा के बीच यात्रा करने के लिए यात्री साउथ Bihar एक्सप्रेस, Patna साप्ताहिक सुपरफास्ट एक्सप्रेस और Tatanagar बक्सर एक्सप्रेस का उपयोग करते हैं, जिनमें यात्रा का समय 10 से 11 घंटे का होता है। Vande Bharat Express के शुरू होने से यात्रा समय घटकर सात घंटे का रह जाएगा। केसरिया रंग की इस Vande Bharat Train को दौड़ाने के लिए सभी प्रक्रियाएं पूरी की जा चुकी है। इसका इंतजार यात्रियों के साथ साथ रेलवे को भी है और अधिकारियों को तैयार रहने की सलाह दी गई है। यह ट्रेन Patna और Tatanagar के बीच की यात्रा को अधिक सुविधाजनक और समयबद्ध बनाएगी। Patna से local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट। ट्रेन।